तो हे गाज दिसमिया का सैनी तो आज स्टार्ट करते है अपनी इस सीरिस की नेक्स वीडियो जो है फैब 2022 डीट्यू के अंदर प्लेस्मेंट में जो जो कंपनी जाए थी उन सभी कंपनी की डेटेल इस वीडियो में आपको मिल जाएगी और यार किसी को अगर इस सीरिस के बारे में ना पता हो तो आई बडन पे लिंक आ रहा होगा डीट्यू प्लेस्मेंट 2021 से लेके 2022 तक जो जो कंपनी जाए डीट्यू में थोड़ा सा डीटेल में बता दूँगा उसके बाद जो भी कंपनी जाएगी उनको थोड़ा जल्दिल्दी करने की कोशिश करेंगे जिससे वीडियो शोट बनेगी लेंदी नहीं होगी बोरिंग नहीं होगी फर्स्ट कंपनी अपनी है जैसे कि Amigo आपको दिख रहें है स्कृν पर कंपनी का नेम यहाँ पर लिखा होगा लोकेशन यहाँ पर लिख्योगी जैसे कि इस पर रिमॉट लिखा हुगा है बिमॉट मीन्स आपको ओल अवर इंडिया में कहीं भी लोकेट कर सकते हैं मोस्ली जो freshers होते हैं उनको south side locate करते हैं अब application open date means आई कब थी company हमारे college में DTU में तो application open date यहां लिकी हुई है close date यहां लिकी हुई है in between these dates आप इसको fill कर सकते हो अगर आप नीचे वाले criteria में fulfill होते हो तो अब इसका ctc वेगेरा जो भी इसकी पैसों के लिए दिन की वार job description सारी detail आपको यहां पर दिखने को मिल सकती है जैसे कि आप ctc देख सकते हो 45 इसमें जो भी base है प्लस में ESOPS जो भी है वो सब कुछ आपको यहां मिल जाएगा यहां पे यहां पर कुछ लिखा हुआ है यहां पर से आपको रीड करना है कि पहले इंटर्न के लिए इंटर्न प्लस एफ्ट के लिए यह यह फिर डारेक्ट एफ्ट रोल के लिए यह ऐसा कुछ यहां पर आपको दिखने को मिलेगा CTC यहां दुबारा लिख दिया है 12, 10th percentage नंबरो बैकलोग 0 लिखा हुआ है अब आपके 12th और 10th में 80-80% marks in minimum होने चाहिए means 80 और 80 अबब होने चाहिए तो आप इस कंपनी के लिए apply कर सकते हो तो नंबरो बैकलोग 0 लिखा हुआ है means आपकी 4 years में जो भी आप कोई बैकलोग ना है इस कंपनी में apply करने से पहले अगर आपकी बैकलोग आई है चाहे वो आपने clear कर ली हो चाहे ना की हो बट वो आपकी बैकलोग में consider की जाएगी तो नंबरो बैकलोग यहाँ पर 0 है तो यार यह कंपनी जो है यहाँ पर आपको programs eligibility देखने को मिल सकती है यहाँ पर सारे programs लिके हुए है जैसे कि BTEC, MTEC, MSC, MBA, BBA, BAE, CO, BDASH तो यह सारे programs जो है DTU में होते हैं DTU करवाता है इन programs को अब BTEC के अंदर यह company आई थी इसकी cutoff जो है college cutoff means BTEC की cutoff जो है वो 6 थी अब BTEC में जो भी bold branches होंगी उन सभी पर focus करना जैसे कि यह auto, civil, CS, electronics, electrical, EP, IT, MCME, and software engineering उन सभी branches के student अगर वो सब इस criteria को fulfill करते हैं तो वो इस company में eligible हो सकते हैं इस company को apply कर सकते हैं तो यह first मैंने बता दिया है first company की पूरी detail दे दिया है अब मैं इस video को थोड़ा जल्देल दिख continue करूँगा fast and furious तरीके से इसको खतम करने की कोशिश करूँगा तो चलते है next अब next अपनी company name यहां पे लिखा हुआ है यह सारी detail दे रहे है यह पढ़ लेना read कर लेना only BTEC के लिए ती zero cutoff के साथ eligibility जो भी bold branches हो देख लेना next company यह है अपनी सारी detail दे रहे है पढ़ लेना BTEC Mtech 6.5 cutoff के साथ आई थी BTEC के लिए जो भी bold branches है Mtech के लिए bold branches and one more thing is जिसको किसी को कोई doubt हो किसी का कुछ पूछना हो कुछ रह जाए तो नीचे comment कर सकते हो आप comment में आपके सारी doubts clear करने के कोशिश करूँगा अगर किसी का similar doubt होगा तो उसकी भी help हो जाएगी उस doubt को clear हो जाएगा उसका भी next company अपनी हाली की हुई है इसका सारी detail चिट्था यहां पर दे रहा हो read कर लेना BTEC Mtech के लिए 6 cutoff के साथ BTEC के लिए bold branches next company यहीं सारी detail दे रहे देख लेना BTEC Mtech 00 cutoff के साथ BTEC के लिए bold branches next company check new daily location है BTEC के लिए 0 cutoff के साथ BTEC के लिए only और सभी branches के लिए open थी next company यहीं BTEC के लिए Mtech के लिए आई थी cutoff को हम 00 मान सकते हैं अगर नहीं given है अब BTEC के लिए सारी branches के लिए eligible थी Mtech के लिए भी सभी branches के लिए लास्ट की दो छोड़कर next company अबने यह आती है BTEC के लिए eligible 6.5 cutoff वाले student ही इसमें apply कर सकते थे और जो right area में fulfill होते वो bold branches वाले ही apply कर सकते थे next company यह आती है BTEC 00 cutoff के साथ BTEC 00 cutoff के साथ BTEC के लिए bold branches नेक्स कंपनी आती है BTEC के लिए open थी MBA BBA BCO ICO वाले के लिए open थी 00 cutoff के साथ सब के लिए BTEC के लिए bold branches थी MBA BBA BA वालों के लिए भी open थी next company आती है यह अपनी BTEC 6 cutoff के साथ BTEC के लिए bold branches इसका BTEC के लिए 7.5 cutoff के साथ BTEC, next company BTEC 00 cutoff only polymer वालों के लिए next company BTEC 6 cutoff के साथ only bold branches next company आती है यह वाली इसका BTEC के लिए 0 cutoff के साथ only इन 3 branches बोल्ड वाली next company आती है BTEC 00 cutoff के साथ सारी बॉल्ड ब्रांचिस नेक्स कमपनी आ जाती है ये वीडियो को यार पोस्ट करना वीडियो को पोस्ट करकर करके आप रीड कर सकते हो मैं इसको जल्दी ख़तम करने की कोशिश इसले कर रहा हूँ ताकि हम कुछ नया लेकर आए content आपके लिए must must इससे भी तगड़ा content आने वाला है इस channel पर तो channel को new हो तो एक बाद channel को जोरू subscribe कर लेना और करवा देना next btec के लिए 7 cut off के साथ ये सारी branches जो भी bold वाली है next company आ जाती है ये btec mtec 6.5 cut off के साथ btec के लिए सारी branches mtec के लिए भी सारी branches next company आ जाती है btec के लिए zero cut off के साथ btec के अंदर सभी branches के लिए open है next company आ जाती है btec mtec zero zero cut off के साथ ये सारी तीन branches और ये नीचे वाली तीन branches और ये जो भी bold branches है एक चीज और btec mtec जैसे की zero zero cut off लिखा हुआ है zero cut off का मतलब ये नहीं है कि आपकी zero cut off आए तो आप इसमें eligible हो सकते हो means zero cgp अगर आपकी है किसी भी program में तो आप इसमें eligible हो यार अगर आपके zero cgp है इसका मतलब आप किसी paper को clear ही नहीं कर पा रहे हो यार ये कि एक गुमरा करने का तरीका है सभी students को बिठा लेते है पहले जो भी इन branches के student है वो सभी इस btech mtech program में zero cutoff means किसी की five cutoff है, किसी की four cutoff है minimum cutoff वाले भी इस company में बैठ सकते है, paper दे सकते है बट बाद में क्या होता है जैसे कि company ने बोला as usual मैं example देता हूँ company ने बोला, so students आ चुके है इनका interview हम नहीं ले सकते इन्होंने paper clear कर दिया है only 50 का interview लेंगे, तो यहाँ पे कुछ cutoff criteria लगा देंगे, कि 8.5 plus या 8 plus CGP वाले ही interview बैठ सकते हैं, तो वो मालो 8.5 या 8 plus वाले 50 के around हो गए है, तो company वाले happy और हमारा पत्ता cut हो जाएगा, जो भी 8.5 से नीचे वाला होगा और जिसने paper clear कर लिया होगा, तो ये scene होते है, तो ये बता रहो अब next company पे आजाते है, अपने MTec के लिए सारी branches थी, next company ये जाती है BTeC के लिए 7 good off के साथ सारी branches के लिए उपन थी, next company ये जाती है BTEK के लिए 0 good off के साथ सब कर दो, बाफ यॉब हो, सामसंग के और सिक्स कट ओफ के साथ ये ब súšk कर दो पूरे साल में बी टोफ के अनदर ये बना इसे ब्रांच इसक्रक्याइश के लिएटि आओ अगर नहीं दीै तो बीटेक के अंदर बांच साही इस सबके लिए ओपन लिए शंब हो, के साथ बॉल्ड ब्रांच के लिए उपन एती है विस्टेघ एम्टेकट में से 666 कट आफ के ससाथ डिटक के अंदर सभी ब्रांच प्रंच इंदर सभी ब्रांच इस लास्ट की दो छोड़कर और जब सब इससमे के लिए सब्सक्राइब नहीं है यह आपको बता चलेगा आपको बताईगी कि आपकी पर्डिकुलर यह पर्डिक्रा में हों सब्सक्राइब को बताती है तो आपको बताती है कि हो बाकर क्वीदियो फोड़ी है, इस में लगी उनाया या और लाइक कर देना, इसमें कोई डाउट हो तो नीचे कमेंट सेक्शन आपके लिए घाली बढ़ा हुआ है, नीचे क्क्राइब करना, जिससे क्या आपके डाउट्स क्लियर होंगे और अगर इस चैनल पर न्यू होँ तो इस चैनल को जड़र सबसक्राइब कर ले न मस्त मस्त कॉंटेंट ऐने वाला है सब्सक्राइब फो एक यह धे जलते हैं नेक्स्ट वीडियो में नेक्स्ट वीडियो बनाएंगे जल्दी तिल दन बाइट टड़ाओ